गुड मॉर्निंग आज हम प्लेटो के साम्यवादी संबंधी विचारों का अध्ययन करेंगे। प्लेटो साम्यवाद के संदर्भ में जो बातें कहते हैं, साम्यवाद के जो जो दो डायमेंशंस वो बताते हैं, जो आधार बताते हैं कि एक तो परिवार और दूसरा संपत्ति। ये दो एक ऐसे विषय थे जिनको लेकर प्लेटो अपने साम्यवादी समान, साम्यवादी संबंधी सिद्धांत का प्रतिपादन करते हैं। प्लेटो का साम्यवादी सिद्धांत उसके अभिभावक वर्ग के लिए है। अर्थात अभिभावक वर्ग का मतलब प्लेटो के आदर्श राज्य के जो दो वर्ग हैं, एक तो दार्शनिक शासक वर्ग और दूसरा सैनिक वर्ग। इन दोनों वर्गों के को वो अभिभावक रूप, वर्ग के रूप में संज्ञा देते हैं और इन्हीं दोनों वर्गों के लिए प्लेटो साम्यवादी संबंधी विचारों का प्रतिपादन करते हैं। प्लेटो अपने साम्यवादी संबंधी सिद्धांत में परिवार के साथ साथ संपत्ति संबंधी विचारों का प्रतिपादन करते हैं। प्लेटो का मानना यह है कि जो अभिभावक वर्ग होगा, वह त्याग की एक प्रतिमूर्ति होगा और चूँकि वह त्याग की प्रतिमूर्ति होगा तो एक जिस आदर्श राज्य की स्थापना प्लेटो करना चाहते हैं, उसका निर्माण संभव है। अन्यथा उस साम्यवादी सिद्धांत के बिना व्यवहारिक जीवन के अंदर, व्यवहारिक धरातल के ऊपर साम्यवादी आदर्श राज्य की स्थापना में बहुत ही मुश्किल मुश्किल मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। प्लेटो अभिभावक वर्ग के लिए संपत्ति विषयक साम्यवाद के साथ साथ परिवार विषयक साम्यवाद की भी चर्चा करते हैं। एवं परिवार विषयक साम्यवाद की व्याख्या करते हुए प्लेटो लिखते हैं कि अभिभावक वर्ग अभिभावक वर्ग कोई स्थायी वैवाहिक संबंध नहीं बनाएँगे, लेकिन वह अस्थायी वैवाहिक संबंध बना सकते हैं। परंतु उनसे उत्पन्न होने वाली जो संतान होगी, उसका कोई माता पिता को आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकेगा। मतलब वो सबकी एक सबकी संतान होगी। तो उसमें किसी के न तो संतान को पता होगा कि उसके माता पिता कौन है, न माता पिता को पता होगा कि उसकी संतान कौन है। तो परिवार विषयक सामाजिक सिद्धांत का आधार यह है कि प्लेटो अपने जो अभिभावक वर्ग है, उसे पारिवारिक दायित्वों से मुक्त करना चाहते हैं, इसलिए वो है उनको किसी भी प्रकार के स्थायी वैवाहिक संबंध स्थापित करने से मना करते हैं, उनसे प्रोहिबिटेड करते हैं। संतान सबकी सामूहिक होगी, अब अभिभावक वर्ग सामूहिक माता पिता के रूप में काम करेंगे। अब प्लेटो ने जो सिद्धांत प्रतिपादित किया है परिवार संबंधी विषय की, तो उसके लाभ क्या बताए हैं? प्लेटो ने उसके कुछ लाभ बताए हैं। तो पहला लाभ तो उन्होंने ये बताया है कि इससे अभिभावक वर्ग को आदर्श राज्य के निर्माण में उसको मजबूती प्रदान करने में पर्याप्त समय मिलता है। दूसरा यह है कि कर्म और चिंतन की एकता बनी रहेगी। तीसरा लाभ उन्होंने ये बताया है कि परिवार में संघर्ष की स्थिति समाप्त हो जाएगी, यानी कि पारिवारिक संघर्ष की स्थिति समाप्त हो, हो जाएगी। चौथा लाभ उन्होंने ये बताया है कि श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति होगी। एक ये प्लेटो का ये जो चौथा लाभ ये बताता है कि इस प्रकार की व्यवस्था करने से है एक श्रेष्ठ पुरुष और एक श्रेष्ठ स्त्री के बीच में संबंध होने से एक श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति होगी। और पांचवा जो लाभ उन्होंने बताया है वह लाभ ये है कि जनसंख्या नियंत्रण में सहायता होगी। तो ये पांच लाभ प्लेटो ने बताए हैं पारिवारिक सम, परिवार संबंधी साम्यवाद की स्थापना के संदर्भ में प्लेटो ने इन पांच लाभों की चर्चा की है। प्लेटो ने ये कहा है कि जो पांच जो इसके प्रमुख लाभ बताए हैं, ये पांच लाभ ये हैं कि संरक्षक वर्ग के लिए पारिवारिक मोह से मुक्ति रहेगी, राज्य में एकता स्थापित रहेगी, महिलाओं की मुक्ति और समानाधिकार की बात उन्होंने की है, श्रेष्ठ संतति की उत्पत्ति की उन्होंने बात बात की है और विवाह संस्था में सुधार हेतु ये बात उन्होंने की है। फिर प्लेटो अपने साम्यवादी सिद्धांत में पत्नियों यानी कि परिवार की एक रूपरेखा भी प्रस्तुत करते हैं। प्लेटो के साम्यवाद की योजना के दो पहलू हैं। जहाँ तक स्त्रियों के उत्थान, कल्याण और राज्यों के में हिस्सा लेने का प्रश्न है, यह योजना उदार है, क्रांतिकारी है, व्यवहारिक और आधुनिक है, क्योंकि कोई भी राज्य अपनी जनसंख्या के आधे भाग की उपेक्षा करके विकासोन्मुख नहीं हो सकता, नहीं वह राज्य सभ्य हो सकता। परंतु जहाँ तक विवाह, यौन संबंध, संतानोत्पत्ति और उसके पालन पोषण का प्रश्न है, प्लेटो की साम्यवादी योजना अनैतिक, अप्राकृतिक, अस्वाभाविक, हास्यास्पद और असभ्य समाज का द्योतक है। तो प्लेटो की इसमें आलोचना करते हुए हम ये कह सकते हैं कि यह एक अनावश्यक है, अनावश्यक, क्योंकि जिस प्रकार के रूपरेखा एक काल्पनिक रूपरेखा जो प्रस्तुत करना चाह रहे हैं वह कोई वह ज़रूरत नहीं है उसकी। अगला यह है कि चीज़ के लिंग भेद के संबंध में जो बात कर रहे हैं, चीज़ के अंदर लिंग भेद की अपूर्ण व्यवस्था है, लिंग भेद समाप्त करने की जो बात वो कर रहे हैं, लेकिन इससे कोई लिंग भेद समाप्त करने वाली जैसी बात नहीं है। स्त्री पुरुषों के स्वभाव में भिन्नता होती है, इस पॉइंट को भी प्लेटो इग्नोर करते हैं। न्याय, यह न्याय सिद्धांत के भी विपरीत है। प्लेटो ने जिस बात को की है वह न्याय सिद्धांत के भी विपरीत है। यौन संबंध सार्वजनिक विषय नहीं है, जो कि निजी विषय है। प्लेटो इस संबंध को भी, इस विषय को भी सार्वजनिक विषय के रूप में स्थापित करने का गलत प्रयास करते हैं। अगली कमी इसमें यह है कि प्लेटो का जो परिवार संबंधी जो साम्यवादी सिद्धांत है वह नैतिक गुणों का भी ह्रास करता है, क्योंकि इसमें जिस बच्चों के प्रति प्रेम है, त्याग है, सहानुभूति है, सेवा, ये जैसे गुण हैं, उन गुणों को तो कोई स्थान मिलेगा ही नहीं। तो ऐसे में नैतिक रूप से भी ये है एक पतनोन्मुखी सिद्धांत है।
मनोवैज्ञानिक तत्वों की भी इसके अंदर पूर्णतः उपेक्षा की गई है। प्लेटो की साम्यवादी योजना मनोवैज्ञानिक तत्वों की उपेक्षा करती है। यह उस सामाजिक संस्था, परिवार संस्था को नष्ट करना चाहती है जो युगों युगों से चली आ रही है। महिलाओं को राज्य की सेवा करने का अवसर प्रदान करने के लिए एक और तो उसने परिवार जैसी व्यक्ति की मूलभूत संस्था पर ही घातक एवं क्रूर प्रहार किया, दूसरी ओर उसने विवाह संस्थाओं की धज्जियाँ उड़ा के रख दी हैं। साथ ही स्त्री तथा पुरुष के जो यौन संबंधों को लेकर उसने अपने एक ऐसी योजना प्रस्तुत की है जिसे सभ्य कहलान, सभ्य कहलाने वाला एवं व्यवस्थित एवं शांतिपूर्ण जीवन का निर्वाह चाहने वाला कोई भी मानव समाज स्वीकार नहीं कर सकता। तीसरा, अगली जो बात देखें इसके अंदर तो अत्यधिक एकीकरण राज्य और व्यक्ति दोनों के लिए हानिकारक है। प्लेटो साम्यवादी व्यवस्था द्वारा ऐसे राज्य की स्थापना करना चाहता है जो राज्य परिवार अर्थात एक व्यक्ति एक राज्य, वन मैन स्टेट का रूप धारण कर लेता है, परंतु ऐसा राज्य व्यक्ति और राज्य दोनों के लिए ही हानिकारक होगा। जैसा कि अरस्तु ने लिखा है कि राज्य अंत में उस सीमा तक एकता प्रदान कर लेगा कि वह राज्य ही नहीं रहेगा। तो एक यूनिटी की भी कोई एक सीमाएँ होती हैं, हर चीज़ को उसके दायरे में केवल राज्य तक समेटना किसी भी दृष्टि से न्यायोचित नहीं कहा जा सकता। नीरस और प्रेरणादायक सिद्धांत है ये। संरक्षकों को, यानी कि अभिभावक वर्ग को निजी संपत्ति और परिवार जीवन के स्वाभाविक सुख से उसे मुक्त कर देना, उसे वंचित कर देना कहाँ का न्याय है? अतः यह कोई प्रेरणा, अतः यह सिद्धांत कोई प्रेरणा रहित है, कुशलता रहित है। ऐसा प्रतीत होता है कि यह महान दार्शनिक उतावला था, बहुत अधिक उतावला। उसका दृष्टिकोण बहुत एकांगी हो चला था। अपने इसी उतावलेपन और एकांगी दृष्टिकोण के कारण उसे किंचित मात्र भी इस बात पर ध्यान नहीं दिया कि परिवार संस्था में जहाँ अवगुण हैं वहाँ कतिपय गुण भी हो सकते हैं। यदि प्लेटो उतावलेपन में या एकांगी एकांगी रूप में कार्य नहीं करता तो वह एक ऐसी व्यवहारिक योजना प्रस्तुत करता जो एक और परिवार पक्ष को अधिक उज्जवल बनाती, दूसरी ओर महिलाओं की सेवा भी राज्य के लिए उपलब्ध कर देती। ऐसा न करके प्लेटो ने रिपब्लिक में एक व्यवहारिक एवं भयावह योजना प्रस्तुत की है। Thank you.